नमस्कार दोस्तों, रीट मेंस परीक्षा के लिए हम देख रहे थे आरटी एक्ट 2009 दोस्तों, जिसमें आरटी 2009 राजस्थान के अंदर जो आरटी 2011 है उसके बारे में हमने अध्ययन कर लिया। तीसरा जो हमारे टॉपिक दिया गया वो दिया गया है राजस्थान के मान्यता प्राप्त निजी विद्यालयों में निःशुल्क प्रवेश। दोस्तों छोटा सा टॉपिक है, लेकिन अभी बोल रहा हूं एक पर्सन यहां से जरूर एग्जाम के अंदर पूछा जाने वाला है दोस्तों। आप बस इतना पढ़ लो, ये जो टॉपिक है जो बहुत ही कम समय का टॉपिक है, इतना अगर आप पढ़ लेते हैं तो एक क्वेश्चन आपका तैयार रहेगा। ये टॉपिक एनसीईआरटी और आरबीएससी का जो निचोड़ है उस पर आधारित है, यानी एनसीईआरटी और आरबीएससी का कंप्लीट अध्ययन इसके अंदर आपको मिलने वाला है, और वो भी एक ही क्लास के अंदर दोस्तों। बाकी ये नोट्स है जो Kuchaman Online Classes ऐप है उसके स्टोर में उपलब्ध है, जाइए और आज ही वहां से आप प्राप्त कीजिए। इन, इन नोट्सों को ध्यान से पढ़िए। REET Rajasthan जीके के नाम से फोल्डर बना हुआ है दोस्तों। एक बार सभी साथी वीडियो को लाइक शेयर और जो नए साथी जुड़ रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें। किसी भी प्रकार की अगर आप अधिक जानकारी चाहते हैं तो यहाँ पर दी गई है इंस्टाग्राम आईडी, जिस पर जाकर आप मैसेज के द्वारा जानकारी ले सकते हैं दोस्तों। हमारा टॉपिक राजस्थान में मान्यता प्राप्त निजी विद्यालयों में निःशुल्क प्रवेश से जुड़ा हुआ है दोस्तों। चलिए देखते हैं इनके बारे में। आरटी 2009 के अध्याय 4 की धारा बारह एक ग के अंतर्गत प्रावधान है कि प्राइवेट यानी निजी विद्यालयों में कक्षा प्रथम की कुल छात्र संख्या की 25 फीसदी यानी 25 प्रतिशत सीटें गरीब, दुर्बल व वंचित वर्ग के विद्यार्थियों के लिए आरक्षित होगी, न कि विद्यालय की कुल संख्या, कुल छात्र संख्या पर आरक्षण दिया जाएगा। एक चीज यहां से समझना, और लगभग 99% यही सोचते हैं कि विद्यालय में जो बालक है उनकी 25%, गलत बात। पहली कक्षा के अंदर जहां पर बालक प्रवेश ले रहा है उनमें पहली कक्षा में 25% सीटें, समझ गए आप यहां से। यह आरक्षण 8 वर्ष के लिए लागू होगा। कितने वर्ष के लिए? 8 वर्ष के लिए। अब देखिए कैसे लागू होगा 8 वर्ष के, 8 वर्ष के लिए। एलकेजी यूकेजी में प्रवेश देने पर पूर्व प्राथमिक शिक्षा आरक्षण 3 से 11 वर्ष के लिए तथा कक्षा प्रथम में प्रवेश देने पर 6 से 14 वर्ष के लिए लागू होगा। कक्षा 1 से 8 तक सभी के लिए यह लागू रहेगा दोस्तों। 8 वर्ष हो गया ना, यहां से आ गया समझ में। आगे देखिए, इन बच्चों की फीस का पुनर्भरण राज्य सरकार आरटी 2009 की धारा 12 का भाग 2 के अनुसार करेगी। जो ये निःशुल्क बच्चे निजी विद्यालयों में जा रहे हैं, इनका फीस का पुनर्भरण कौन करेगी? राज्य सरकार करेगी दोस्तों। आगे चलिए, राजस्थान निःशुल्क एवं अनिवार्य बाल शिक्षा अधिकार अधिनियम 2011 की धारा 11 में यह उल्लेख है कि इनकी फीस राज्य सरकार वहन करेगी दोस्तों। 2012-13 से निजी शिक्षण संस्थाओं में निःशुल्क प्रवेश प्रारंभ हुआ था। 2013-14 से ऑनलाइन ये चीज है जो जारी कर दी गई। नोट 2022-23 के सत्र से कक्षा 9 से 12वीं तक की बालिकाओं को शामिल किया गया, किया जाता है। यानी कि जो 22-23 का सत्र आया है, इसमें पहले 1 से 8 तक था, अब 9 से 12 तक जो बालिकाएं उनको भी इसके अंदर शामिल कर दिया गया दोस्तों। और ऐसा करने वाला राजस्थान भारत का पहला राज्य बन गया दोस्तों। इनकी फीस का पुनर्भरण इंदिरा शक्ति फीस पुनर्भरण जो योजना है उसके तहत किया जाएगा। यह थी बेसिक जानकारी। अब बात करते हैं प्रवेश के लिए पात्रता की दोस्तों। प्रवेश ले रहे हैं तो उसके लिए हमारे पास क्या पात्रता होनी चाहिए। पहली पात्रता आ रही है वो आपके सामने दोस्तों। बालक गैर सरकारी विद्यालय के आसपास के परिक्षेत्र कैचमेंट एरिया में निवास करने वाला होना चाहिए। जो बालक है वो बालक जिस गैर सरकारी निजी संस्थान है, विद्यालय, उसमें प्रवेश ले रहा है, उस क्षेत्र का होना चाहिए। राज्य में, राज्य के आरटी नियमों के अनुसार विद्यालय का परिक्षेत्र कैचमेंट एरिया शहरी क्षेत्रों में संबंधित स्थानीय निकाय अर्थात नगर निगम, नगर परिषद, नगर पालिका जैसी भी स्थिति हो तथा ग्रामीण क्षेत्रों में संबंधित ग्राम पंचायत निर्धारित किया गया है, उसी क्षेत्र का होना चाहिए। जहां पर स्कूल है उसी क्षेत्र का, चाहे नगर पालिका हो चाहे ग्राम पंचायत हो, समझे आप। प्रवेश के समय शहरी क्षेत्रों में विद्यालय से संबंधित वार्ड तथा ग्रामीण क्षेत्रों में विद्यालय से संबंधित गांव में निवास करने वाले बालक बालिकाओं को प्राथमिकता दी जाएगी। सीधा समझ में आ गया। इससे स्पष्ट है कि विद्यालय जिस वार्ड गांव में स्थित है वहां से वांछित संख्या में बालक बालिका उपलब्ध नहीं होने की स्थिति में शेष शहरी निकाय या ग्राम पंचायत के बालकों को प्रवेश दिया जाएगा। पहला यह कि जिस क्षेत्र में विद्यालय उस वार्ड में या उस ग्राम पंचायत के ही बालकों को मान्यता दी जाएगी। अगर वहां पर ऐसा हो जाता है कि 25% बालक है ही नहीं, तो बाहर दूसरे वार्ड के या दूसरी ग्राम पंचायत के बालकों को उस विद्यालय में मौका दिया जाएगा दोस्तों। अब देखिए नोट लगाकर एक चीज लिखी गई है, किसी भी स्थिति में विद्यालय से संबंधित शहरी निकाय या ग्राम पंचायत से बाहर निवास करने वाले बालक बालिका उस विद्यालय में प्रवेश के पात्र नहीं होंगे। समझ गए मित्रों। दूसरा देखिए, प्रवेश से संबंधित दूसरा है, बालक दुर्बल वर्ग से संबंधित होना चाहिए। 18 मई 2020 के अनुसार ऐसे बालक जिनके अभिभावकों की वार्षिक आय ढाई लाख रुपए या उससे कम है, वो दुर्लभ वर्ग में आएंगे, वो बालक के निःशुल्क प्रवेश के लिए होंगे दोस्तों। तीसरा है असुविधाग्रस्त समूह दोस्तों। अब असुविधाग्रस्त समूह है, इसके बारे में देखते हैं। देखिए, अनुसूचित जाति के बालक होंगे, अनुसूचित जनजाति के बालक हो सकते हैं, अनाथ बालक हो सकते हैं, एचआईवी अथवा कैंसर से प्रभावित बालक हो सकते हैं, अथवा एचआईवी अथवा कैंसर से प्रभावित माता पिता या संरक्षक के बालक हो सकते हैं, युद्ध या विधवा के बालक हो सकते हैं, निःशक्त बालक जो कि निःशक्त व्यक्ति समान अवसर, अधिकार संरक्षण और पूर्ण सहभागिता अधिनियम उन्नीस सौ पंचानवे बीपीएल के बालक हो सकते हैं, पिछड़ा वर्ग या विशेष वर्ग के ऐसे बालक जिनके अभिभावकों की वार्षिक आय ढाई लाख रुपए या उससे कम है, वो बालक इसके अंतर्गत आ सकते हैं। यह होते हैं असुविधाग्रस्त बालक जिनको इसमें शामिल किया गया है। आठवां और अभी देखिए, ऐसे बालक जिनके अभिभावक का नाम राज्य सरकार के ग्रामीण विकास विभाग, शहरी विकास विभाग द्वारा तैयार की गई बीपीएल सूची, केंद्रीय सूची या राज्य सूची में सम्मिलित है, ये सभी अभावग्रस्त बालकों के अंतर्गत आएंगे दोस्तों। समझ गए? ये प्रवेश से संबंधित कुछ नियम तथ्य हो गए। बात करते हैं आगे चलकर हम प्रवेश के लिए कक्षा अनुरूप आयु संबंधी पात्रता, क्या पात्रता रखी है। प्रथम कक्षा में प्रवेश हेतु बालक की आयु पांच वर्ष या उससे अधिक परंतु सात वर्ष से कम होनी चाहिए। पांच से सात वर्ष के बीच की उम्र होनी चाहिए दोस्तों। अब बात करते हैं निःशुल्क प्रवेश हेतु निवास प्रमाण पत्र की दोस्तों। देखिए, मूल निवास प्रमाण पत्र निवास के संबंध में बालक या अभिभावक के अन्य वैधानिक दस्तावेजों के रूप में राशन कार्ड, आधार कार्ड, मतदाता पहचान पत्र, ड्राइविंग लाइसेंस, बिजली का बिल छह माह पुराना नहीं हो, पानी का बिल भी मान्य होंगे दोस्तों। निवास के प्रमाण के रूप में इनमें से जो भी दस्तावेज दिया जा रहा है उसमें ग्राम या वार्ड का स्पष्ट होना आवश्यक है कि इस ग्राम का या इस वार्ड का मैं निवासी हूं, वो जानकारी उसमें स्पष्ट होनी चाहिए दोस्तों। निःशुल्क प्रवेश हेतु दुर्बल वर्ग एवं असुविधाग्रस्त समूह से संबंधित प्रमाण पत्र निर्धारित प्रारूप की में समक्ष सक्षम अधिकारी द्वारा जारी होने चाहिए दोस्तों। निःशुल्क प्रवेश हेतु आयु के सबूत के लिए दस्तावेज होने चाहिए, आयु के सबूत के लिए भी दस्तावेज होना चाहिए। आगे देखिए मित्रों, इसमें अभिभावक कंप्यूटर के माध्यम से private school web portal www.rajpsp.nic.in को खोलकर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं, या अभिभावक गूगल प्ले स्टोर से Rajasthan private school app download कर ऐप के माध्यम से भी ऑनलाइन आवेदन है वो कर सकते हैं। नोट, वे छात्र जो आरटीई के तहत किसी विद्यालय में प्रवेश ले चुके हैं वे पुनः आवेदन नहीं कर सकेंगे। अगर आपने आरटीई के तहत कहीं पर प्रवेश ले लिया है तो आप दोबारा आवेदन नहीं कर पाएंगे दोस्तों। आगे चलिए मित्रों, आगे देखिए आराम से। इसमें अभिभावक एक ही बार ऑनलाइन सूचनाएं प्रविष्ट कर अपने क्षेत्र के अधिकतम पांच इच्छित विद्यालयों का विकल्प कर सकता है। समझ गए। दूसरा, इसमें गैर सरकारी विद्यालय में रिपोर्टिंग करने को दो अवसर दिए गए दिए जाएंगे। प्रथम चरण में सभी आवेदनकर्ता इच्छित विद्यालय में रिपोर्टिंग कर सकेंगे। द्वितीय चरण में वे बालक जिन्होंने पूर्व में रिपोर्टिंग नहीं किए अथवा वे बालक जो अब तक प्रवेश से वंचित है तथा शेष चार विद्यालयों में से, से की एक में अतिरिक्त रिपोर्टिंग करना चाहते हैं, रिपोर्टिंग कर सकेंगे दोस्तों। आगे लिखा हुआ नोट लगाकर देखिए, ऐसे बालकों को किसी एक विद्यालय में निःशुल्क सीट्स पर चयन होने पर पोर्टल द्वारा दोनों विद्यालयों में से बालक का लॉटरी क्रमांक हट जाएगा। यदि किसी विद्यालय में एंट्री कक्षा में एक भी नॉन आरटीई प्रवेश नहीं होता है तो उस विद्यालय में आरटीई प्रवेश नहीं लिया जा सकेगा दोस्तों। ये बेसिक जानकारी है आपके लिए। अब हम बात करते हैं राजस्थान में आरटीई के तहत स्कूल में प्रवेश लेने की क्या प्रक्रिया है दोस्तों, उसके बारे में। इसमें रैंडम प्रणाली द्वारा लॉटरी निकाली जाती है, जिसमें ऑनलाइन प्राप्त सभी पात्र आवेदन सम्मिलित किए जाते हैं। लॉटरी सिस्टम के द्वारा होता है दोस्तों ये। पात्र आवेदनों की सूची आरटीई पोर्टल पर ऑनलाइन उपलब्ध होती है। इस प्रक्रिया में पहले वे बालक लिए जाते हैं जो उसी वार्ड या ग्राम के निवासी है जिसमें विद्यालय स्थित है, एवं उनको रैंडम प्रक्रिया द्वारा विद्यालय द्वारा एक वरीयता क्रमांक दिया जाता है। इसके पश्चात शेष बचे वे आवेदन लिए जाते हैं जो उस ग्राम पंचायत या म्यूनिसिपल एरिया के निवासी हैं जिसमें विद्यालय स्थित है दोस्तों। समझ गए। तीसरा सिस्टम और देखिए इसमें क्या होता है। केंद्रीय लॉटरी मीडिया एवं अभिभावकों के समक्ष शिक्षा संकुल में तय तिथि को निकाली जाती है एवं लॉटरी निकलने के तुरंत बाद विद्यालय द्वारा इस प्रकार तैयार सूची ऑनलाइन प्रदर्शित कर दी जाती है दोस्तों। यह वरीयता सूची प्रवेश की गारंटी नहीं है। उपलब्ध सीटों के अनुसार अंतिम तिथि से पूर्व रिपोर्ट करने वाले बालकों एवं ओरिजिनल दस्तावेजों के मिलान के पश्चात ही आवेदन सुनिश्चित होता है दोस्तों। यह होता है अगर आप निःशुल्क प्रवेश अपने बालक को दिलाना चाहते हैं तो किस प्रकार दिलाएं। अब थोड़ी सी और जानकारी है वो ले लेते हैं। यदि किसी कारणवश निःशुल्क प्रवेशित बालक शैक्षिक सत्र के बीच में विद्यालय छोड़ दे तो इसका पुनर्भरण सरकार द्वारा नहीं किया जाएगा। निःशुल्क प्रवेश लिया बालक ने और सत्र के बीच में विद्यालय छोड़ दिया तो इसका पुनर्भरण सरकार नहीं करेगी, बल्कि यह सत्यापन दल सुनिश्चित करेगा कि वे विद्यालय से ड्रॉप आउट बालकों की फीस के पुनर्भरण की कितनी राशि विद्यालय को भुगतान की जा चुकी है। यदि निःशुल्क प्रवेशित बालक सत्रारंभ से इकतीस अगस्त के मध्य कभी भी उपरोक्त वर्णित कारणों से ड्रॉप आउट हुआ है तो विद्यालय को उस बालक के संबंध में प्रथम किस्त का तो पुनर्भरण होगा, परंतु द्वितीय किस्त का पुनर्भरण नहीं होगा दोस्तों। समझ गए, ये ड्रॉप आउट बालकों के लिए जो निःशुल्क प्रवेश लेते हैं उनके लिए। इसके अलावा और भी है दोस्तों, देखिए निजी स्कूलों के भवन सुरक्षा प्रमाण पत्र हेतु राज्य सरकार का निर्देश है कि जो भवन 50 वर्ष तक पुराने उनके संबंध में प्रत्येक तीन साल के बाद तीन साल में एक बार पीडब्ल्यूडी अथवा अन्य राजकीय उपक्रम हाउसिंग बोर्ड स्थानीय निकाय के सहायक अभियंता से भवन सुरक्षा प्रमाण पत्र आवश्यक रूप से लिया जावे दोस्तों। यदि कोई विद्यालय पूर्णतः बाहरी अनुदान से संचालित होता है तथा किसी भी बच्चे से कोई शुल्क नहीं लिया जाता है तो ऐसे विद्यालयों में 25 प्रतिशत सीट बालकों के लिए राज्य राजस्थान सरकार द्वारा निर्धारित प्रक्रिया से बालकों को निःशुल्क प्रवेश देने हैं, लेकिन इन विद्यालयों को फीस का पुनर्भरण दे नहीं होगा। जो अनुदान के द्वारा विद्यालय चलते हैं ना, जो बालकों से फीस नहीं लेते, वहां पर 25 प्रतिशत सीटें वंचित बालकों के लिए रहेगी और उनको राज्य सरकार भी उनकी फीस का पुनर्भरण नहीं करेगी, उनको जो बाहरी अनुदान मिल रहा है उसी के द्वारा अनुदान मिलेगा। नेक्स्ट है, यदि कोई अभिभावक स्वेच्छा से अपने बालक को एक विद्यालय से दूसरे विद्यालय में स्थानांतरित करना चाहता है तो विद्यालय परिवर्तन होते ही वह बालक फीस के पुनर्भरण का पात्र नहीं माना जाएगा। दिनांक तीस चार दो हजार तेईस को जारी निर्देश के अनुसार दोस्तों, निजी विद्यालयों में निःशुल्क सीट्स पर प्रवेशित बालकों की पाठ्य पुस्तकें विद्यालय द्वारा निःशुल्क उपलब्ध करवाई जाएगी और यह भी तीस चार दो हजार तेरह को जारी निर्देश है दोस्तों। राज्य सरकार द्वारा प्रति बालक निर्धारित व्यय में पाठ्य पुस्तकों की कीमत सम्मिलित की गई है, जो कि निजी विद्यालयों जो निजी विद्यालयों में निःशुल्क सीट्स पर प्रवेश लेने वाले बालकों को पाठ्य पुस्तकें उसी विद्या द्वारा निःशुल्क उपलब्ध कराई जाएगी दोस्तों। इससे आगे और देखिए, पूर्व प्राथमिक कक्षाओं PP three, PP four, PP five में प्रवेश में आरटी में प्रवेश नहीं ले सकेंगे। पीपी थ्री प्लस चार वर्ष या अधिक परंतु चार वर्ष से कम, पीपी फोर प्लस तीन वर्ष छह माह या अधिक परंतु पाँच वर्ष से कम, पीपी फाइव प्लस चार वर्ष छह माह या अधिक परंतु छह वर्ष से कम। सत्र 2022-23 में पीपी फाइव प्लस में अध्ययनरत विद्यार्थियों की कक्षा एक में क्रमोन्नत करने के पश्चात आरटी नियमों के अनुसार यदि कक्षा एक में निःशुल्क प्रवेश हेतु सीट्स उपलब्ध हो तो हो तो ही उसमें उस सत्र हेतु आवेदन करने वाले बालकों को लॉटरी के अनुसार वरीयता के क्रम में दिया जाएगा। यह था एक छोटा सा मॉडल जो राजस्थान के निजी है, निजी विद्यालय उनके अंदर निःशुल्क प्रवेश से जुड़ा हुआ मुद्दा है वो दोस्तों। ये नोट्स है वो ऐप पर उपलब्ध है, ऐप से आप प्राप्त करके इनको थोड़ा ध्यान से और पढ़ लेना, जिससे आपको संपूर्ण जानकारी मिल जाएगी। बेसिक है, यहाँ पर बेसिक थ्योरी लिखी गई है, आप जैसे ही पढ़ोगे तो भी आपको समझ में आ जाएगा। पहला काम मित्रों, हाथ जोड़ के निवेदन है कि ये क्लास आप रीट के उन अभ्यर्थियों तक पहुंचा दो जो रीट की तैयारी कर रहे हैं। देखते हैं कौन-कौन मेरे साथी आज इस क्लास को शेयर करते हैं। वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना। यार यहाँ पर दी गई है इंस्टाग्राम आईडी, कोई भी जानकारी लेनी है तो आप यहाँ पर मैसेज करके ले सकते हैं। आप सभी साथियों को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।